नमस्कार दोस्तों, income tax return processing related और Income Tax Refund related एक नई अपडेट हम आपके लिए आज के इस वीडियो के अंदर लेकर आए हैं। दोस्तों, अगर लास्ट के दो दिन की बात करें तो कितनी आईटीआर जो है वो प्रोसेस की गई है, आइए जानते हैं। लास्ट के टू डेज के अंदर यहां पर सिर्फ चार लाख आईटीआर ही प्रोसेस करी गई है। पिछले दिन की बात करें तो डेढ़ लाख आईटीआर प्रोसेस करी है और उससे पहले दिन की बात करें तो दो से ढाई लाख आईटीआर ही प्रोसेस की गई है। तो यानी अब जो आईटीआर प्रोसेसिंग जो है वो स्लो हो चुकी है एकदम। अचानक 10 लाख जो आईटीआर प्रोसेसिंग हो रही थी अब वो कम होकर डेली की दो से डेढ़ लाख आईटीआर प्रोसेस हो रही है। अगर बात करें 31 अगस्त से पहले का डाटा जो था जिसके अंदर 6 करोड़ 16 लाख आईटीआर जो प्रोसेस करी गई थी और 3 सितंबर को ही ये जो डाटा है बढ़कर कितना हो गया था, 6 करोड़ 37 लाख, यानी यहां पर 21 लाख आईटीआर जो वो प्रोसेस की गई थी इन 3 से 4 दिन के अंदर। इसके अलावा 4 तारीख की बात करें तो 6 करोड़ 47 लाख आईटीआर प्रोसेस की गई थी, यानी 10 लाख आईटीआर एक दिन में प्रोसेस करी गई थी। लेकिन अब 5 और 6 तारीख का जो डाटा निकल कर आया है जिसके अंदर बहुत ही निराशाजनक यहां पर हम आपको बताने वाले हैं कि यहां पर आईटीआर प्रोसेसिंग जो है वो बिल्कुल ही कम हो चुकी है। इन दो दिनों के अंदर सिर्फ 4 लाख आईटीआर ही प्रोसेस की गई है, यानी अराउंड 6.51 करोड़ आईटीआर ही प्रोसेस हुई है, यानी 6 करोड़ इक्यावन लाख आईटीआर प्रोसेस की गई है, जिसके तहत यानी पिछले दो दिन की बात करें तो 4 तारीख को यहां पर 6.47 लाख आईटीआर प्रोसेस करी गई थी, यानी 6 करोड़ 47 लाख आईटीआर प्रोसेस करी गई थी। और अब बात करते हैं 6 तारीख की, तो उस केस में 6 करोड़ इक्यावन लाख आईटीआर प्रोसेस हुई है, यानी अराउंड नियरली सिर्फ 4 लाख आईटीआर ही प्रोसेस की गई है। टोटल नंबर ऑफ आईटीआर कितनी फाइल करी गई है, 6 सितंबर 2024 का जो डाटा कहता है 7.5 करोड़ आईटीआर अब तक फाइल हुई है। इसमें से वेरीफाइड कितनी हुई है तो 7 करोड़ 40 लाख आईटीआर जो वो वेरीफाइड हो चुकी है। अब प्रोसेस की बात करें तो 6 करोड़ इक्यावन लाख आईटीआर प्रोसेस हो चुकी है, यानी अभी भी 88 लाख आईटीआर पेंडिंग पड़ी है प्रोसेसिंग होने के लिए, जिसका रिफंड जो अभी तक पेंडिंग पड़ा हुआ है उनकी ना ही कोई प्रोसेसिंग करी गई है, ना ही उनके जो रिफंड है वो प्रोसेस किया गया है। यानी अराउंड अब आपको अभी 14 से 15 दिन लग सकते हैं ये सभी आईटीआर प्रोसेस होने में। दोस्तों अब जो है सरकार जो है आईटीआर प्रोसेस करना बहुत ही स्लो कर दिया है। डेली की डेढ़ से सिर्फ 2 लाख आईटीआर प्रोसेस हो रही है। दो दिन का हमने आपको डाटा बताया जिसके तहत आईटीआर अब स्लो हो चुकी है। अब इसमें कई मेन कारण हो सकते हैं। क्या एक कारण है जिसका मैं आपको बता देता हूं कि यहां पर हमने एक डाटा चेक किया जिसके अंदर हमने यह पाया कि अब जो है यहाँ पर कंपनियों ने अपने रिटर्न भरना स्टार्ट कर दिया है, ऑडिट केस वाले रिटर्न फाइल होने स्टार्ट हो चुके हैं। तो ये जो सितंबर महीना है ये यहाँ पर बिजी होने वाला है ऑडिटेड केस वालों के लिए। तो उस केस में आपकी जो आईटीआर प्रोसेसिंग है वो 100% यहाँ पर स्लो हो गई, यानी अब यहाँ पर बहुत ही स्लो आपकी आईटीआर जो है प्रोसेसिंग होना स्टार्ट होगी। यहाँ पर कंपनीज की आईटीआर फाइल होना स्टार्ट हो चुकी है, ऑडिटेड केस है उनकी भी आईटीआर यहाँ पर कहीं ना कहीं फाइल होना स्टार्ट हो चुकी है, जिसकी वजह से प्रोसेसिंग जो है वो अब कम कर दी गई है। हालांकि एक रिटर्न हमारे सामने आया जिसके अंदर 31 अगस्त को ही रिटर्न फाइल किया था और 1 सितंबर को आईटीआर प्रोसेस भी कर दी, रिफंड भी यहां पर जारी कर दिया गया। हालांकि यह नहीं पता चल रहा है ये कंपनी का आईटीआर था या फिर यहां पर नॉन ऑडिट केस का आईटीआर था, क्या ये कोई बिलेटेड रिटर्न था या रिवाइज रिटर्न था, इसकी जानकारी नहीं है। लेकिन एक दिन के अंदर ही भी आईटीआर जो वो सरकार प्रोसेस करी है, तो ज्यादातर ये मानना है कि ये कंपनी का रिटर्न हो सकता है। तो कंपनी के केस में यहां पर फास्ट रिफंड प्रोसेस हो रहा है, जबकि यहां पर जो नॉन ऑडिट केस है, आम आदमी है, उनका रिटर्न अभी भी दो महीने हो चुके हैं, अभी तक प्रोसेस नहीं हो रहा है। दो रिटर्न मैं आपको बताता हूं जो अभी भी पेंडिंग पड़े हैं, इकतीस जुलाई से पहले फाइल हो चुके हैं, लेकिन अभी तक उनकी आईटीआर प्रोसेस नहीं करी गई है। सबसे पहले बात करते हैं आईटीआर टू के बारे में। ये नील रिटर्न थी, हालांकि इसके अंदर स्टॉक मार्केट की इनकम थी, जिस वजह से ये आईटीआर जो वो पेंडिंग पड़ी हुई है, इसमें कोई भी रिफंड नहीं बन रहा, उसके बावजूद भी ये आईटीआर प्रोसेस नहीं हो रही है, ना ये प्रोसेस हो रही है, ना ही इसका कोई इंटीमेशन अभी तक आया है। दूसरी आईटीआर जो है वो हमारे क्लाइंट की है, जिसकी आईटीआर थ्री थी, यहां पर भी शेयर मार्केट की इनकम थी और इनका यहां पर अच्छा खासा ग्यारह हजार रुपए तक का रिफंड बन रहा था। अब ये जो रिफंड अमाउंट है वो पोर्टल पर दिखाई नहीं दे रहा, तो ये लग रहा है कि यहां पर ये प्रोसेसिंग में जा सकती है। तो दोस्तों यहां पर आईटीआर थ्री भी अभी तक प्रोसेस नहीं हुई है, इन्होंने 25 जुलाई को ही अपनी वेरीफाइड करवा दी थी, लेकिन अभी भी डेढ़ महीना हो चुका है, लेकिन अभी तक आईटीआर प्रोसेस नहीं की जा रही है। तो आईटीआर टू, आईटीआर थ्री जो है वो प्रोसेसिंग भी अभी तक फिलहाल स्टार्ट नहीं हुई है, जबकि अगस्त महीने में सभी आईटीआर वन, आईटीआर फोर ज्यादातर हो चुकी है, जिनका रिफंड का केस था वो ज्यादातर आ चुकी है, लेकिन अभी भी आईटीआर टू, आईटीआर थ्री की प्रोसेसिंग स्टार्ट नहीं करी गई है। अगर आप आईटीआर प्रोसेस जानना चाहते हैं कैसे आपकी आईटीआर प्रोसेस में गई है या नहीं गई है, इसका भी आप जान सकते हैं। आपको इनकम टैक्स पोर्टल पर जाना है, लॉगिन कर लेना है, डैशबोर्ड पर चेक कर लेना है, आपको स्टेटस दिखाई दे देगा। अगर आपकी आईटीआर प्रोसेस हो चुकी है तो वहां पर आपकी आईटीआर जो रिटर्न है वो प्रोसेस सक्सेसफुली दिखा देगा। अगर आपकी आईटीआर वेरीफाइड हो चुकी है लेकिन प्रोसेसिंग में नहीं भेजी है तो वो भी स्टेटस आपको दिखाएगा कि आपकी आईटीआर प्रोसेस होना अभी बाकी है, वेट करिए उसके लिए।
अगर आपकी आईटीआर अंडर प्रोसेसिंग में चली गई है तो वो भी स्टेटस आपको दिख जाएगा कि आपकी आईटीआर जो अंडर प्रोसेसिंग में जा चुकी है। कुछ समय यहां पर लगेगा, आपकी आईटीआर जो वो चेक की जाएगी, जिसके बाद ही प्रोसेस की जाएगी। तो तीन स्टेटस से आप जान सकते हैं कि आपकी आईटीआर प्रोसेस हो चुकी है या अभी तक नहीं स्टार्ट हुआ है प्रोसेस या अंडर प्रोसेसिंग में है। तो इस बार बहुत लोगों की आईटीआर अभी भी पेंडिंग पड़ी है प्रोसेसिंग होने में, दो से तीन महीने हो चुके हैं, लेकिन अभी तक उनकी आईटीआर प्रोसेस नहीं हो रही और रिफंड नहीं आ रहा। जबकि यहां पर आप देख सकते हैं कंपनी की आईटीआर फास्ट प्रोसेस हो रही है। तो सरकार को यहां पर ध्यान देना चाहिए, यहां पर सरकार को उन लोगों की रिटर्न पहले प्रोसेस करनी चाहिए जिन लोगों ने अपनी रिटर्न जो इकतीस जुलाई से पहले ही फाइल कर दी है, यानी before the due date file कर दी है, ना कि उन लोगों की जिन्होंने आफ्टर फाइल करी है या जो एक दिन के अंदर आप रिफंड जारी कर रहे हैं। तो ये एक गलत मैसेज पहुंचता है कई बार टैक्स पेयर को कि अगर हम समय पर अगर भरते हैं तब तो हमारा रिफंड नहीं आता, लेकिन अगर हम डिले भर देंगे तो शायद हमारा रिफंड आ जाएगा। तो एक गलत मैसेज पहुंचता है। तो सरकार को इस चीज के बारे में सोचना चाहिए और जिन लोगों की आईटीआर पेंडिंग पड़ी हुई है उनको फास्ट प्रोसेसिंग में डालकर उनकी फाइल या प्रोसेसिंग जो है वो जल्द से जल्द करवानी चाहिए। सरकार को इस बारे में विचार करना चाहिए कि उन लोगों ने, जिन लोगों ने अपनी जून में, जुलाई स्टार्टिंग में या जून जुलाई एंड तक जिन्होंने अपनी आईटीआर फाइल कर दी, उनकी सबसे पहले प्रोसेस की जाए, उसके बाद ही किसी रिटर्न की प्रोसेस आईटीआर की जाए। उन लोगों का पहले रिफंड आए, उसके बाद ही आगे रिटर्न जो है वो प्रोसेस की जाए। तो सरकार को प्रोसेसिंग थोड़ी फास्ट करनी चाहिए। आपकी क्या राय है नीचे कमेंट करके हमें बताइए, किन लोगों का ITR Refund जो वो आ चुका है अगस्त से पहले पहले और अभी तक आपका आईटीआर अगर पेंडिंग पड़ा है प्रोसेसिंग में, तो नीचे कमेंट करके आप हमें बता सकते हैं, इसकी जानकारी दे सकते हैं। आज का वीडियो अगर आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूले। वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें ताकि और लोगों तक इसकी नॉलेज और मैसेज पहुंच सके। आज का वीडियो खत्म करते हैं, धन्यवाद।